CBSE board ने 10वीं क्लास के टर्म वन की परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है। इस बार बोर्ड की ओर से छात्रों का रिजल्ट सभी स्कूलों को भेज दिया गया है। शहर के विभिन्न स्कूलों की ओर से बताया गया है कि ये केवल टर्म वन परीक्षा का परिणाम है, इसीलिए छात्रों को अभी मार्कशीट या फिर पासिंग सर्टिफिकेट नहीं दिया जाएगा। छात्रों को टर्म वन में आए मार्क्स की जानकारी स्कूल प्रबंधन की ओर से दी जाएगी। मालूम हो कि टर्म वन परीक्षा में प्रत्येक विषय में 40 मार्क्स के सवाल पूछे गए थे। इसके लिए विद्यार्थियों से 55 सवाल किए गए थे, जिनमें से उन्हें 40 प्रश्नों का ही उत्तर देना था। तो वहीं अप्रैल में होने वाली टर्म टू की परीक्षा के बाद फाइनल रिजल्ट बोर्ड द्वारा जारी किए जाएंगे। विद्यार्थियों को मार्कशीट का डिक्लेरेशन भी टर्म टू की परीक्षा के बाद ही जारी होगा। शहर के विभिन्न स्कूलों के लिए दसवीं के सभी विद्यार्थी टर्म टू की परीक्षा में बैठने के लिए क्वालिफाई हो गए हैं। बेली रोड स्थित केंद्रीय विद्यालय के प्राचार्य ने बताया कि स्कूल के सभी बच्चों को टर्म टू परीक्षा देने के लिए क्वालिफाई कर लिया गया है। यहाँ दसवीं में फुल मार्क्स लाने वाले बच्चों की कुल संख्या 226 है। वहीं डीएवी बीएसईबी के प्राचार्य ने बताया कि फाइनल रिजल्ट्स टर्म टू के बाद ही जारी किए जाएंगे। इसके अलावा बाल विद्या निकेतन स्कूल की निहारिका निधि ने निन्यानवे दशमलव आठ प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं। प्राचार्य कुमारी अनु सिंह ने बताया कि बेहतर प्रदर्शन के लिए उन्हें लैपटॉप देकर पुरस्कृत किया गया है। सीबीएसई के city corridor doctor Rajiv Ranjan Sinha ने बताया कि बोर्ड ने दसवीं के परिणाम जारी कर दिए हैं। नोटिस बोर्ड पर रिजल्ट और मार्क्स की जानकारी विद्यार्थियों को दे दी गई है। सीबीएसई की ओर से जारी सर्कुलर में बताया गया है कि स्कूलों को दसवीं के विद्यार्थियों के थ्योरी की परीक्षा में प्राप्त अंक भेज दिए गए हैं। स्कूलों के द्वारा अपलोड किए गए मार्क्स को ही बोर्ड ने जारी किया है। इस बार विद्यार्थियों के इंडिविजुअल परिणाम वेबसाइट पर उपलब्ध नहीं किए जाएंगे। इसके साथ ही वैसे विद्यार्थी जो कि टर्म वन परीक्षा में कोविड के कारण अनुपस्थित रहे या फिर किसी ओलंपियाड के कारण परीक्षा नहीं दे पाए, उन्हें मार्क्स जारी नहीं किए गए हैं। ऐसे विद्यार्थियों का मूल्यांकन टर्म टू की परीक्षा के आधार पर ही किया जाएगा। अभी केवल थ्योरी के मार्क्स साझा किए गए हैं। प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स या इंटरनल असेसमेंट के मार्क्स स्कूल्स के ही पास हैं। बोर्ड की ओर से जारी सर्कुलर में ये भी बताया गया है कि फिलहाल टर्म वन और टर्म टू का वेटेज तय नहीं किया गया है। इसमें टर्म वन के कितने प्रतिशत और टर्म टू के कितने प्रतिशत को फाइनल रिजल्ट में जोड़ा जाएगा, यह अभी निर्धारित नहीं है। टर्म टू के परिणाम जारी करते समय वेटेज को तय किया जाएगा। इसके अलावा परीक्षा सेंटरों में भी कोई बदलाव नहीं किए जाएंगे। स्कूलों द्वारा निर्धारित सेंटरों पर ही विद्यार्थियों को परीक्षा देनी होगी।
टर्म वन परीक्षा परिणाम के साथ मार्क्स पर आपत्ति होने पर विद्यार्थियों की सुविधा के लिए शिकायत दर्ज कराने के लिए टर्म वन परीक्षा परिणाम के साथ मार्क्स पर आपत्ति होने के लिए विद्यार्थियों की सुविधा के लिए शिकायत दर्ज कराने के लिए डिस्प्यूट रीएड्रेसल मैकेनिज्म तैयार किया गया है। 26 मार्च तक ये सुविधा विद्यार्थियों के लिए उपलब्ध रहेगी। बोर्ड ने इस संबंध में अपनी वेबसाइट cbse.nic.in पर लिंक शेयर किया है। टर्म टू परीक्षा का परिणाम जारी होने के बाद ही अंतिम निर्णय लिया जाएगा। अब बाकी की वीडियोस के लिए livecities के साथ बने रहें। अगर इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Livecities के साथ आप Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।